अगर ये वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने दोस्तों में। आई फ्लाई की classes ज्वाइन करने के लिए व्हाट्सएप कर सकते हैं 9013902981। और भाई क्या हाल चाल है? I hope DBT के एग्जाम्स के नंबर को तुम काउंट कर रहे होगे और ये भी जानने की कोशिश कर रहे होगे कि सिलेक्शन होगा या नहीं होगा। चलिए सिलेक्शन तो जब होगा तब होगा, लेकिन कुछ क्वेश्चनों के आंसरों के रीजन जान लेते हैं। बट पहले मैं तुम्हें एक कहानी सुनाता हूँ। एक कहानी पुराने टाइम की। एक जमाना ऐसा भी था जब हमारे घर में एक बड़ा इंपॉर्टेंट इंस्ट्रूमेंट हुआ करता था जिसे हम बोलते थे टेलीफोन, लैंडलाइन। आज भी बहुत लोग लैंडलाइन इस्तेमाल करते हैं, लेकिन मैं उस टाइम की बात कर रहा हूं जब मोबाइल फोन हुआ भी नहीं करते थे। तो हमें किसी से अगर मिलना होता था, हम फोन करते थे और डिसाइड करते थे कि कहाँ मिलेंगे। अक्सर फोन करने के बाद में जगह हम लोग ऐसे डिसाइड करते थे जहां मिलना पहचानना आसान, और खासतौर से जब जबकि हम कभी पहली बार मिल रहे हो। कहीं एक ऐसी जगह पर कि भाई पीपल के पेड़ के नीचे खड़े मिलना, वो तो फिर भी आसान था, लेकिन मुश्किल तो तब पड़ती थी जब हम कभी किसी भीड़ भाड़ वाले इलाके में किससे मिलना चाहें, क्योंकि वहां पहुंच करके ट्रेस करने के रास्ते तो होते नहीं थे। और एडिट कई बार तो ऐसा भी होता था कि हम इंतजार करके, एक जना सड़क के एक तरफ इंतजार कर रहा है, दूसरा दूसरी तरफ, घंटे भर इंतजार करने के बाद वापस लौट गए और फिर आकर शिकायत कर रहे हैं, यार मैं तो गया था, तू क्यों नहीं मिला। लेकिन जमाना बदल रहा है। जमाना तो इतना बदल रहा है आजकल कि भाई टेक्नोलॉजी हाथ में पहुंच चुकी है लोगों के। अब इतना मुश्किल नहीं है। अब अगर आज हमें किसी को मिलना हो तो हम इस टेक्नोलॉजी का सहारा लेते हैं। जैसे कि हमें शहर में किसी से मिलना है तो हम गूगल पर अपनी लोकेशन भी शेयर कर सकते हैं और ये भी बोल सकते हैं कि भाई ट्रेस करते रहो। इनडेड कई बार हम लोग कैब बुक करते हैं और हम लोग अपने मोबाइल फ़ोन पर यह भी चेक कर सकते हैं कि वो कैब कहाँ तक पहुँच गई, हमारे पास पहुँचने में कितना टाइम लगने वाला है। कभी मन में ये सवाल उठता है कि ऐसी टेक्नोलॉजी है क्या? हम जानते हैं कि कार के अंदर डिफरेंट काइंड के ग्लोबल पोजिशनिंग सिस्टम लगे होते हैं, जिससे हमें लाइव मालूम पड़ता रहता है कि चीज कहां तक पहुंची। टैग्स होते हैं, कुछ इलेक्ट्रॉनिक इंस्ट्रूमेंट्स हमारे मोबाइल के अंदर भी है, और इसीलिए हम लोग लोकेशन को ट्रेस कर सकते हैं और मूवमेंट को भी ट्रेस कर सकते हैं। और ट्रेस तो आजकल पता नहीं हम लोग क्या क्या कर सकते हैं। हम चाहें तो अपने पेट्स को भी टैग कर सकते हैं और वो कहाँ घूम रहे हैं हम ये भी पता लगा सकते हैं। टेक्नोलॉजी के कमाल है, जमाना कहाँ से कहाँ पहुंच रहा है। जहां हम अपने डेली लाइफ में लोगों को ट्रेस करते हैं, अपने आप को भी ट्रेस करवाते हैं, तो वहीं पर आज हम सेल के अंदर भी मॉलिक्यूल को ट्रेस कर लेते हैं। हाँ, मॉलिक्यूल के ऊपर हम इलेक्ट्रॉनिक गैजेट्स वाले टैग्स फिट नहीं कर सकते, लेकिन और बहुत तरह के टैग्स का इस्तेमाल करते हैं कि कोई प्रोटीन कहाँ जा रहा है, कहाँ बना और कहाँ काम किया।
ये टैग्स कई बार ऐसे भी होते हैं जिनमें फ्लोरोसेंट रोशनी बाहर निकल के आती है, या फिर ऐसे भी होते हैं जो रेडियो एक्टिव लेबल्ड कोई एटम भी होते हैं। टैगिंग को लेकर के एक बात बड़ी क्लियर है, आप किसको टैग कर सकते हो और किस तरीके से, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। जैसे कि हम लोग अपनी गाड़ियों में, मोबाइल फोन में हम जानते हैं कि एप्लीकेशन इंस्टॉल करनी होती है अपने लोकेशन को शेयर करने के लिए। कौन सी एप्लीकेशन, किस डिवाइस पर, क्या सॉफ्टवेयर और क्या हार्डवेयर। जब हम सेल्स की बात करते हैं तो ट्रेसिंग के लिए अक्सर हम लोग radioactive labelled phosphorus, sulphur, nitrogen, hydrogen वगैरह का इस्तेमाल करते हैं। लॉजिक ये होता है कि हम अपने टारगेट प्रोटीन को या टारगेट मॉलिक्यूल को सेलेक्टिवली ट्रेस करना चाहते हैं, वो कहाँ है, कहाँ पहुंचा। क्वेश्चन नंबर 6 भी कुछ ऐसे ही था। A bacterial culture grown in a medium containing radioactive sulfur would incorporate the radio label in the tetrapeptide. चार ऑप्शन दे रखे हैं, हर ऑप्शन में चार अमीनो एसिड भी हैं, तो हमें यह पता होना चाहिए कि सल्फर किसका लेबल होगा। भाई सीधी सी बात है, लेबल तो उसी का होगा ना जिस अमीनो एसिड में सल्फर पाया जाता है। कितने अमीनो एसिड ऐसे हैं जिनमें सल्फर मिलता है? तो केवल 2 अमीनो एसिड 20 में से ऐसे हैं जो सल्फर कंटेनिंग है, एक तो मैथियोनिन और दूसरा सिस्टीन। इसलिए हम इन्हीं को लेबल करना चाहते हैं। जब हम प्रोटीन को लेबल कर रहे होते हैं रेडियोएक्टिव सल्फर से, तो एक्चुअली में प्रोटीन में मौजूद ये सिस्टीन और मैथियोनिन ही है जो लेबल होंगे। क्वेश्चन तो ये भी है कि अगर कल सल्फर की जगह पर आयोडीन आ जाए कि रेडियोएक्टिव आयोडीन से लेबल करना है किसी को, तो क्या जवाब दोगे? जरूरी तो नहीं है ना कि हर समय लेबल्ड होने वाली चीज अमीनो एसिड में मौजूद हो। फिर अपने नॉलेज को खंगालो और जानो कि कौन सा अमीनो एसिड ऐसा है जो आयोडीन को ले सकता है, जैसे कि टायरोसिन या फिर सेलेनोसिस्टीन की बात कर लो। क्वेश्चनों की इंफॉर्मेशन बड़ी कॉमन सेंस पर टिकी हुई है, वो कॉमन सेंस जो नॉलेज से डेवलप होती है। अब ये वाली कॉमन सेंस की कहानी कुछ याद है? ये एक बड़ा फेमस एक ऐड था किसी चीज का, जहां मूंछों की स्टोरी थी। क्या याद आया ये ऐड किस चीज का था? ऐड तो था फेविकॉल का। फेविकॉल के मजबूत जोड़ को लेकर के न जाने कितने फनी एड्स बनाए गए हैं। बट क्या हमारी लाइफ में केवल फेविकॉल ही था? हमारी लाइफ में बहुत सारे तरह के कुछ और गोंद भी थे। फेविकॉल थोड़ा एक्सपेंसिव था, लेकिन फिर कुछ अजीब से थोड़े से जिसे हम पसंद नहीं करते थे, हम उन गोंद का भी इस्तेमाल करते थे। हम लोग ये भी जानते थे कि कुछ गोंद ऐसे हैं जो बढ़िया जोड़ेंगे, कुछ गोंद ऐसे भी हैं जो कमजोर जोड़ेंगे। ये जोड़ने की कहानी भी तो मॉलिक्यूल्स में है। जब कभी प्रोटीन प्रोटीन से इंटरेक्ट करता है फोल्डिंग करने के लिए, या फिर एंजाइम सबस्ट्रेट से बाइंड करता है, तो वहां भी कुछ चिपचिपी चीजें हैं चिपकाने के लिए। हाँ, कोवलेंट इंटरेक्शन तो नहीं है, लेकिन कई तरह के नॉन कोवलेंट इंटरेक्शन जैसे कि hydrogen bonds, van der Waals interactions, electrostatic interactions, hydrophobicity वगैरह, ये सब अवेलेबल है। जब हम इन इंटरेक्शंस की बात करते हैं तो हम डीएनए की बात भी करते हैं। डीएनए में बेसिस भी आपस में चिपकते हैं और यहां चिपकने के लिए हाइड्रोजन बॉन्डिंग है। जहां जीसी में ट्रिपल हाइड्रोजन बॉन्डिंग है, ए और यू अगर हम आरएनए की बात कर रहे हैं, ए और टी अगर हम डीएनए की बात कर रहे हैं, तो वहां पे दो हाइड्रोजन बॉन्डिंग होती है।
अब इतनी तो तुम्हें पता होगा कि गोंद अगर ज्यादा होगा तो वो ज्यादा चिपचिपा होगा, और अगर गोंद कम होगा तो कम चिपचिपा। अब क्वेश्चन इसी को लेके था कि अगर आपके पास डीएनए की सीक्वेंस है और आप उन दोनों डीएनए के स्ट्रैंड को सेपरेट करना चाहते हो तो किस स्ट्रैंड को सेपरेट करने में दिक्कत ज्यादा आएगी, बट ऑब्वियस है जिसमें गोंद ज्यादा हो। अब जीसी में तो ट्रिपल हाइड्रोजन बॉन्डिंग थी और टी में डबल हाइड्रोजन बॉन्डिंग, इसलिए जब जीसी के पॉलीमर्स को हमें अलग करना होता है दोनों स्ट्रैंड्स को, तो हमें ज्यादा हीट देनी पड़ती है। बस आपको ये चेक करना था कि इन चार ऑप्शनों में जो सीक्वेंस दे रखी है किस सीक्वेंस में जीसी कंटेंट ज्यादा है। अगर तुम नंबर ना भी काउंट करो तो तुम्हें सीधा सीधा दिख जाएगा कि यहां पर जी और सी बड़ी मात्रा में है, और इसलिए ऑप्शन नंबर बी का डबल स्टैंडर्ड फॉर्म को सेपरेट करना, मेल्ट करना मुश्किल होगा, टेम्परेचर ज्यादा चाहिएगा। क्वेश्चन भी तो ये कह रहा था कि of the double strand DNA sequence given below the sequence that is expected to have a higher melting temperature, मतलब जो ज्यादा चिपचिपा अलग करना मुश्किल होगा वो कौन सा होगा, जिसमें जीसी कंटेंट ज्यादा होगा। इंडीड बहुत सारी जानकारी हम लोगों की ऐसी आती है जो डेली लाइफ में थी। मैंने ये भी देखा कि लोग बड़े अजीब तरीके से बिहेव करते हैं अगर हम उन्हें थोड़ा सा मॉडिफाई कर दें। जैसे कि ये मैडम इतनी खुश इसलिए दिखाई दे रही हैं क्योंकि इनके सर पर एक ताज रखा हुआ है। और ऐसे ही कुछ लोग तब खुश दिखाई देते हैं जब वो चुनाव में जीत जाते हैं। कुर्सी का खेल बड़ी प्यारी लगती है ना कुर्सी, कुछ भी करने को तैयार है। ये मॉडिफिकेशन है क्या? मतलब एक आम आदमी जो अभी तक किसी गवर्नमेंट की पोस्ट पर नहीं बैठा हुआ, कोई मंत्री नहीं है, कोई मुख्यमंत्री नहीं है, उसकी पावर को देखो, और जब वो बन जाता है तब उसके चेहरे के चमक को देखो, कुछ तो फर्क पड़ा है भाई। हम भी तो जानते हैं जब हमें मन माफिक चीजें मिल जाती हैं जिसके लिए हम मरे जा रहे हैं तो हमारे चेहरे की चमक अलग ही होती है। अगर चाटा पड़ जाए गाल के ऊपर तो हमारी शक्ल कुछ और होती है, और अगर हमें कोई शाबाशी दे दे तो फिर बात ही कुछ और होती है। शाबाश, बहुत बढ़िया काम किया है भाई। इसके बाद तो मजे अलग होते हैं। हमारी सेल्स के अंदर भी हम लोगों ने ये बातें बहुत बार देखी हैं। हम कहते हैं कि एक प्रोटीन अपने काम करने के तरीके को बदल देता है, कभी तो खुश होकर बहुत काम करने लगता है और कभी बेचारा काम करना बंद कर देता है। ये जो बदलाव आए हैं ये किसी तरह के मॉडिफिकेशन थे, हमने उसके ऊपर कोई ताज पहना दिया या उसे कोई पनिशमेंट दे दिया, बट यहाँ एक्चुअली में केमिकल है, जैसे कि एसिटाइलेशन, मिथाइलेशन, फॉस्फोराइलेशन, ग्लाइकोसाइलेशन। ये केमिकल ग्रुप ऐड करने से भाई प्रॉपर्टी चेंज हो जाती है प्रोटीन्स की। सारी सिग्नलिंग की कॉन्सेप्ट इसी पर टिकी हुई थी। इंडीड जब हम Questions की बात करते हैं, question number 8, a peptide of sequence SHELR, इसे बैक्टीरिया से आइसोलेट किया गया, इनमें से किसका फॉस्फोराइलेशन पॉसिबल है? हम जानते हैं कि बहुत सारे प्रोटीन्स में फॉस्फोराइलेशन बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। फॉस्फेट लगने के बाद इनएक्टिव एंजाइम एक्टिव बन जाता है और एक्टिव एंजाइम इनएक्टिव।
ट्रांसक्रिप्शन फैक्टर काम करना शुरू कर देता है, तो कई बार जीन को साइलेंस भी कर देता है। बट SHELR ये क्या है? हमें याद होना चाहिए कि ये हैं हमारे अमीनो एसिड। अमीनो एसिड के सिंगल अल्फाबेट इसीलिए बड़े इंपॉर्टेंट है। हमें याद रहना चाहिए कि S का मतलब सीरीन है, H का मतलब हिस्टिडीन है, R का मतलब आर्जिनिन, तो K का मतलब लाइसिन और L का मतलब ल्यूसिन। ऐसे कुछ वर्ड हमारे सामने यहां भी थे। अब इन वर्ड्स के बेस पर कौन सा अमीनो एसिड ऐसा है जिसका फॉस्फोराइलेशन पॉसिबल है? भाई मिस वर्ल्ड का ताज तुम्हारे सिर पे आएगा क्या? मैं लड़कियों की बात नहीं कर रहा, मैं लड़कों की बात कर रहा हूं। लड़कों के सर पर मिस वर्ल्ड का ताज तो नहीं आएगा ना, मिस्टर वर्ल्ड का आ सकता है। सेम ऐसे ही फॉस्फोराइलेशन सभी अमीनो एसिड पे नहीं होता। कुछ खास अमीनो एसिड हैं जो इस काम के लिए जाने जाते हैं। हम इनमें से बहुत को बहुत जगह पढ़ते भी हैं, जैसे कि सीरीन का फॉस्फोराइलेशन, थ्रियोनिन का या फिर टायरोसिन का सबसे फेमस। बट क्या एकमात्र यही तीन अमीनो एसिड हैं जिनका फॉस्फोराइलेशन होता है? जब हम बैक्टीरिया में फॉस्फोराइलेशन सिस्टम्स पढ़ते हैं या फिर प्लांट के अंदर भी, तो वहां पर हमने हिस्टिडीन और एस्पार्टिक एसिड को भी फॉस्फोराइलेट होते हुए देखा है। कुल मिलाकर के 5 अमीनो एसिड है हमारे पास, histidine, aspartic acid, serine, threonine और टायरोसिन। इनमें से कोई ऑप्शन हमारे पास अगर है तो वो आंसर होगा। लेकिन यहाँ पे सीरीन, थ्रियोनिन, टायरोसिन तो नहीं दिख रहे। हाँ, हिस्टिडीन जरूर है ऑप्शन नंबर 1 के रूप में, तो नो डाउट इस सीक्वेंस में यही वो टारगेट है जो फॉस्फोराइलेट हो भी सकता है। कभी कभी लाइफ में हम लोगों ने बच्चों को लड़ते हुए भी देखा है। चॉकलेट के लिए एक ही चॉकलेट थी और बच्चे आपस में लड़ रहे थे, एक रो रहा था और एक खा रहा था। अब अगर दोनों को हमें हंसते हुए देखना है तो क्या करोगे? या तो चॉकलेट छीन लो, अगर छीन लोगे तो दोनों रोएंगे। अगर आप दोनों खुश करना चाहते हो तो आप चॉकलेट की मात्रा बढ़ा दो, आप 2 चॉकलेट ले आओ, बच्चों को दे दो। हम ये जानते हैं कि जब कभी कोई चीज लिमिटिंग हो, उसकी मात्रा बढ़ाने पर हम ये लिमिटनेस वाले इफेक्ट को गायब कर सकते हैं, सही कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 9 ऐसा ही था। कॉम्पिटिटिव इनहिबिशन में एंजाइम जिस सबस्ट्रेट को पहचानता है उसी सबस्ट्रेट से मिलता जुलता कोई और मॉलिक्यूल, जिसे हम इनहिबिटर कहते हैं, वो एंजाइम की एक्टिव साइट को कंपीट करता है सबस्ट्रेट से। सबस्ट्रेट 10 है और कुछ नहीं है तो हमेशा एंजाइम सबस्ट्रेट कॉम्प्लेक्स बनेगा। लेकिन अगर सबस्ट्रेट के साथ में सॉल्यूशन में ये इनहिबिटर भी पड़े हुए हैं तो एंजाइम या तो सबस्ट्रेट से बाइंड करेगा या इनहिबिटर से, डिपेंड इस बात पर पड़ेगा कि कंसंट्रेशन किसकी ज्यादा है। और अगर मुझे इस कॉम्पिटिटिव इनहिबिशन की कहानी से बाहर निकलना है, मैं चाहता हूं कि एंजाइम काम करे इनहिबिटर की प्रेजेंस में भी, तो भाई सीधी सी कहानी है, सबस्ट्रेट की मात्रा बढ़ा दो। अगर सबस्ट्रेट की मात्रा कम थी तो स्पीड कम है, मात्रा और बढ़ा दी स्पीड बढ़ गई, और बढ़ा दी स्पीड और बढ़ गई। अल्टीमेटली बिना इनहिबिटर वाली मैक्सिमम वेलोसिटी तक बात पहुंच सकती है अगर हम सबस्ट्रेट की मात्रा बढ़ाते जाएं। इसलिए कॉम्पिटिटिव इनहिबिशन में हम उसके इफेक्ट को अगर रिलीज करना चाहते हैं तो आप सीधा सीधा इंक्रीज कर दो अमाउंट ऑफ सबस्ट्रेट, इससे एंजाइम इनहिबिशन से बाहर निकल आएगा और प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, एंजाइम वापस काम करना शुरू कर देगा। अब कई बार हम लोग अपने शीशे के सामने भी खड़े होते हैं, बाल संभालने के लिए या अपने आप को देखने के लिए। क्या शीशे पर अगर आप सामने की तरफ खड़े हो तो आपका जो इमेज शीशे में दिखाई दे रहा है, आपका राइट हैंड क्या उस इमेज का भी राइट हैंड है? आप देखोगे तो वो आपको लेफ्ट हैंड दिखाई देगा। लेकिन अगर मैं उस इमेज को किसी और शीशे में देखूं, मतलब आपने इमेज देखी शीशे में और इस इमेज का रिफ्लेक्शन हम किसी और शीशे में देख रहे हैं, तो हमें वापस वही दिखाई देगा जो कि हम थे। ये गेम्स हैं शीशों के, अगर आपने शीशे देखे होंगे तो आपको याद भी होगा। क्वेश्चन नंबर 10 कुछ ऐसा ही था, जहां हम डीएनए में first strand of DNA obtained after reverse transcription of the bacterial messenger RNA is the same as. हम ये तो पूछना है कि इमेज क्या है भाई। जब किसी टेम्पलेट को पढ़ करके कोई आरएनए बनता है तो इस आरएनए की सीक्वेंस एग्जैक्टली ऐसी होती है जैसे कि सेंस स्ट्रैंड की थी। लेकिन अगर मैं इस आरएनए से वापस डीएनए बना दूं, मतलब इस मैसेंजर आरएनए का रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन कर दूं, ए को कॉपी करने के लिए टी, you copy करने के लिए ए, जी सी सी जी जी ए, ऐसे करता चला जाऊं, तो मुझे जो सीक्वेंस मिलने वाली है ये सीक्वेंस टेम्पलेट की थी जो टेम्पलेट के अंदर अवेलेबल थी, और टेम्पलेट को आप बोलते हो एंटीसेंस स्ट्रैंड ऑफ डीएनए। तो आंसर नंबर 1 था इसका परफेक्ट। I hope इन क्वेश्चनों को सॉल्व करते हुए जहां तुम्हें कुछ अपनी रूटीन लाइफ के कोरिलेशन दिखाई दिए होंगे तो आपको यह भी मालूम पड़ा होगा कि इसका आंसर ऐसे ही क्यों था। मुझे मालूम है कि आप लोगों ने आंसर सही किए होंगे, बट फिर भी कारण जान लेना बड़ा अच्छा है। क्या पता ऐसे क्वेश्चन एग्जाम में कहीं और कब मिल जाए और कभी हमारे ऊपर क्वेश्चन मार्क छोड़ करके चले जाए। हम वो नहीं चाहते, हम हमेशा जीतना चाहते हैं। अब कुछ दिनों बाद एक एग्जाम और भी आ रहा है, CSIR NET का फेलोशिप का एग्जाम है। अगर हमने यहां गलतियां की भी हैं तो गलतियों को सुधारने का अभी टाइम है। टाइम चाहे कम हो, इस कम टाइम में भी हम अपने एग्जाम की तैयारी कर सकते हैं।
अब तैयारी के लिए ये टाइम काफ़ी है या फिर ये कम है, बहुत लोग हैं जो इस बात पे डिस्कशन करते रहते हैं और कुछ ऐसे भी होते हैं जो डिस्कशन के बजाय करने पे यकीन करते हैं। भाई GAME of throne की तो एक लाइन याद होगी ना, GAME of throne में केवल दो बातें होती हैं, या तो तुम जीतते हो या तुम मारे जाते हो। हाँ, एग्जाम्स परेशान करते हैं हमें, दुखी भी करते हैं, रिजल्ट खास तौर से अगर वो ना आए जो हम चाहते हैं। बट यहाँ पे डेथ का तो इशू नहीं होता, मरता तो है कुछ, लेकिन वो टाइम है। 6 महीने खराब हो जाते हैं, 1 साल खराब हो जाता है, सिर्फ हमारे आलस या फिर हमारी कम तैयारी की वजह से। हर एग्जाम एक बड़े हर्डल की तरह है, लेकिन फिर जब एग्जाम की तैयारी करने के लिए टाइम कम बचा होता है तब बहुत लोगों के लिए ये टाइम भी काफी है, क्योंकि जब जागो तब सवेरा।
और बहुत लोग ऐसा कहते हैं कि भाई अब तो 2 महीने रह गए हैं, अब क्या करेंगे, अब कुछ पॉसिबल नहीं है, और वो घुटने टिकाए देते हैं। याद रखिएगा कि जीतते वही हैं जो ट्राई करते हैं। जीतने वाले कभी बहाने नहीं बनाते, जो बहाने बनाते हैं वो बनाते ही रह जाते हैं। आई फ्लाई भी उन लोगों के लिए जो लेट हो चुके हैं एक क्रैश कोर्स लेके आया है। ये क्रैश कोर्स अपने आप में काफी सॉलिड तरीका है इस एग्जाम को कम टाइम में तैयारी करने का। हाँ, इस कोर्स में हम लोग ऐसा नहीं कर सकते कि हम सब कुछ कर डालें, सारा सिलेबस पूरा कर लें, जो पढ़ाई हम 2 साल में करते हैं उतनी पढ़ाई हम लोग 2 महीने में कर लें, यह पॉसिबल नहीं है। लेकिन कुछ टॉपिक तो ऐसे हैं ना जो एग्जाम में बड़े सॉलिड हैं, और उस टॉपिक में भी कहां तक पढ़ना ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। भाई पढ़ते तो सब हैं, एक ही टॉपिक सब पढ़ के गए, बट कुछ क्वेश्चन को कर पाए और कुछ क्वेश्चन नहीं कर पाए। इंडियन में अगर लाइन को चेंज कर दूं, कुछ लोग क्वेश्चन को सही कर पाए और ज्यादातर लोग क्वेश्चन या तो कर ही नहीं पाए या गलत करके आए। पास तो कम ही होते हैं ना। तो भाई यानी कि हर टॉपिक में कहीं कोई पॉइंट है। इसीलिए इस कोर्स के अंदर अप्रोक्सीमेटली 60 इंपॉर्टेंट शॉर्ट लेक्चर है। ये शॉर्ट लेक्चर्स के अंदर केवल उतनी बात है जितनी एग्जाम के लिए जरूरी है। टॉपिक में से केवल वही बात हम लोग कर रहे हैं जो एग्जाम में आने की गुंजाइश सबसे ज्यादा है। ये लेक्चर रूटीन लेक्चर की तरह नहीं है जहां पे हम लोग हर एंगल को हर पॉइंट ऑफ व्यू से देखना चाहते हैं चीजों को। ये क्रैश कोर्स है। इन 60 लेक्चर के थ्रू हम लोग अपनी जानकारी को इतना बढ़ाएंगे, इतना बढ़ाएंगे कि हम अपनी चॉइस पूरी कर सकें। वही चॉइस जिसकी वजह से हम अपने एग्जाम में 100% नंबर भी ला सकते हैं। इसके अलावा हम लोग 5 मॉक एग्जाम भी करेंगे, जिनमें से 4 एग्जाम हम लोग Online करेंगे और एनालिसिस करेंगे कि हम क्या गलती करते हैं, और फिर एक रियल लाइफ सिनेरियो का इस्तेमाल करके हम लोग एक लास्ट मॉक भी देंगे। हम समझेंगे कि Paper को सॉल्व कैसे करना है, हम समझेंगे कि चॉइस कैसे बनाते हैं, किस क्वेश्चन को करना चाहिए, किसको छोड़ना चाहिए। मतलब ये कह लीजिए कि इन 2 महीने में हम लोग जहां एक तरफ ज्ञान बढ़ाएंगे तो वहां उस ज्ञान को इस्तेमाल करने के रास्ते भी सीखेंगे। हम समझेंगे कि Paper वाले दिन हमारी परफॉर्मेंस कैसी होनी चाहिए। ये कोर्स 15 अप्रैल से स्टार्ट है और इसका ड्यूरेशन जून के एग्जाम तक का है। ये जो जून आ रहा है अभी 2 महीने बाद। classes ज्वाइन करने के लिए आप मुझे व्हाट्सएप कर सकते हो 9013902981 या मुझे मेल कर सकते हो saplingedutek@gmail.com पर। ये कोर्स बाकी सारे कोर्सेज की तरह Online है, आप अपने घर बैठे कर सकते हो, कहीं जाना नहीं है, कहीं आना नहीं है। आपको हर रोज इस पर्टिकुलर कोर्स को करने के लिए अराउंड 3 से 5 घंटे कम से कम चाहिए। अगर आप ज्यादा घंटे देते हो तो ये आपके लिए बढ़िया ही है। अगर आप हर रोज के 6 घंटे निकाल सकते हो इस एग्जाम को पढ़ने के लिए नेक्स्ट 2 महीने के लिए, वो भी फर्क कर सकता है। फिर इसके अलावा आपको टाइम निकालना होता है एग्जाम देने के लिए और एग्जाम के सॉल्यूशन देखने के लिए। जो मॉक एग्जाम के सॉल्यूशंस हैं वे भी तो वीडियो सॉल्यूशंस हैं ना, अच्छे खासे एलोबरेट, जहां हम लोग ये भी समझते हैं कि उनके आंसर क्या हैं और क्यों हैं और क्या वर्ड वो था जो हमें देखना चाहिए था।
ये हाई क्वालिटी लेक्चर आप अपने घर बैठे अपने टाइम के अकॉर्डिंग देख सकते हो। आई फ्लाई की classes ज्वाइन करने के लिए और अधिक जानकारी पाने के लिए व्हाट्सएप कीजिए 9013902981। अगर ये वीडियो पसंद आया है तो शेयर कीजिए अपने उन तमाम दोस्तों के साथ जो समझते हैं कि 2 महीने कम है। भाई जिनमें दम है ना, उनके लिए 2 महीने कम नहीं होते। 2 महीने का भी बेस्ट यूटिलाइजेशन वो निकाल सकते हैं। और वैसे भी जो ट्राई करना छोड़ देते हैं वो तो पहले ही हार गए ना। जो लड़ते हैं उन्हीं के चांस है जीतने के। अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिएगा, चैनल सब्सक्राइब ना कर रखा हो तो कर लो। चलो फिलहाल तो मजे करो, बाय बाय।